कि बूरूर्णी स्टुडेंट आज का हम्हारे नेक्ट्ट टॉपिक है एद्वांस टूल्स ठीक है में यहां एड्वांस टूल्स होते हैं ड्रेग औन ड्रोप इसमें ड्रेग औन ड्र्ॉप होता क्या है हम class में देखे हैं मैं आपको बताया था drag and drop होता क्या है ड्रैक का मतलब होता है कि आप क्या करते थे चल्ब से पहले विजल बेसिक इन्वार्मेंट ओपन करते थे विजल बेसिक 6.0 जिसमें से id इन्वार्मेंट आपके desktop के सामने आता था वहाँ पे एक toolbox होता था ठीक है उस toolbox में बहुत सारे क्या रहते थे आपके objects रहते थे objects मतलब समझ रहे हैं बताया था label, text box, command button, window button, image box, combo box, list box ठीक है ये सारे चीज़ जो होते हैं वो क्या होते हैं आपके objects होते हैं ठीक है उन्हीं objects को क्या करते थे आप mouse की through drag करते थे ठीक है catch, पकंड़, ठीक है तो उसको क्या करते थे, drag करके अपने visual basic जो forms होते थे विवी का जो forms उसमें ला के क्या करते थे, छोड़ देते थे तो इससे क्या हो जाता था इसी process को क्या बोलते है drag और जो forms मिलाके जो छोड़ते थे उसको बोलते है drop ठीक है तो simple सा है drag का मतलब होता है कि object जैसे कि यह सब है labels, text box, command button उसको drag करना मतलब पकरना और drop मतलब क्या होता है छोड़ना ठीक है तो drag and drop क्या होता है visual basic में हम form designing के समय tool box में available जो object सहते हैं उसको mouse के through drag करना मतलब select करना और उसको forms में ले जागा drop करना छोड़ना ठीक है यही process जो होता है वो visual basic में drag and drop कहा जाता है ठीक है यह questions जो है very very important है exam point office है और यह हमेशा exam में पूछते हैं what is drag and drop operations या explain drag and drop in visual basic तो आपको दो नंबर में अगर पूछता हैं तो simple सा यही concept यही definition आप दे सकते हैं आपको अच्छे marks मिलेंगे और थैंक्स गास